हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि iPhone 13 सीरीज़ की जो प्राइस है Big billion days 2022 में कितनी हो सकती है। सो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी से जल्दी आपको और हमको मिलके बीस हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने। जैसे ही बीस हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर हो जाते हैं, आप लोगों के लिए गिवे है कि गिवे मैं आप लोगों को बताया था कि आप लोगों के लिए मैं रिचार्ज करूंगा, कुछ पांच लोगों को मैं रिचार्ज देने वाला हूं। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि जब भी वीडियो डालूँ आप लोगों तक नोटिफिकेशन आ जाए। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले iPhone 12 की कि iPhone 12 की लॉन्चिंग प्राइस क्या थी। वहाँ से आइडिया लग जाएगा कुछ कि हमारे जो iPhone 13 है उनकी प्राइस क्या हो सकती है। जो iPhone 12 है गाइज, इसकी जो प्राइस थी लॉन्चिंग वो यही थी सेम जो iPhone 13 की है, अस्सी हज़ार रुपये। अस्सी हज़ार रुपये के आसपास आपको जो है सेवेंटी नाइन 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 मतलब उन्यासी हज़ार नौ सौ रुपये का था। अस्सी हज़ार का मान लेते हैं। अस्सी हज़ार में आपको sixty four G B variant मिल रहा था, ठीक है। और sixty four G B variant के साथ साथ और आपको जो भी बॉक्स और कुछ तो है ही नहीं, sixty four G B variant मिल रहा था, फाइव जी था। और इसकी जो Big billion days में जो प्राइस गिरी थी गाइज, अड़तालीस सैंतालीस हज़ार रुपये तक ये फ़ोन बिका था। तो कितना, यानी कि तीस हज़ार रुपये से भी ज़्यादा का डिस्काउंट आप लोगों को देखने को मिला था, एक तरीके से बोल सकते हो चालीस परसेंट डिस्काउंट आप लोग बोल सकते हो। सीधे बोलते हैं कि आप लोगों को तीस हज़ार का डिस्काउंट जो है देखने को मिला था, ठीक है। अब तीस हज़ार का डिस्काउंट क्या हमें iPhone 13 पे देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, मैं आप लोगों को कुछ क्लियर कर देता हूँ। पहली बात जो है कि आपको जो 13 और 12 है दिखता सेम है, सारे कुछ इंटरनल सेम है, सिवाय ए फिफ्टीन और ए फोर्टीन का जो है फ़र्क है, और कैमरा जो है उसमें थोड़ा सा फ़र्क मिल जाता है, बाकी कुछ खास बहुत बड़ा अपग्रेड नहीं है, ठीक है। और जो iPhone 13 है उसमें आपको जो बेस वेरिएंट है वो वन ट्वेंटी एट जी बी मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है। आज के टाइम पे एक सौ अट्ठाईस जी बी भी कम पड़ जाता है स्टोरेज, इसलिए आपको सिक्सटी फोर जी बी के लिए तो जाना ही नहीं चाहिए। सही बताऊँ, अगर आप हाँ, फ़ोटो वगैरह खींचते रहते हो, वीडियो आप बनाते रहते हो अपने iPhone से, तो आपको जो है स्टोरेज जो है भर जाएगा। तो बेस वेरिएंट की अगर मैं बात करूँ iPhone 13 सीरीज़ की कि उसकी जो प्राइस है वो कितनी होगी, अभी आपको डिस्काउंट iPhone 13 पे मिल, मिल जाएगा। अभी iPhone 13 पे जो डिस्काउंट चल रहा है कि iPhone 13 की जो प्राइस है वो है सत्तर से पचहत्तर हज़ार रुपये। पचहत्तर हज़ार रुपये फ्लिपकार्ट पे भी आपको जो है देखने को मिल जाएगा। तो Big billion days में इसकी जो प्राइस है वो पचास हज़ार रुपये के आसपास ये भी आ सकती है, क्योंकि ये मेड इन इंडिया हो जाएगा और तब तक iPhone 14 हो जाएगा। तो 14 जब आएगा तो 14 का जो मैक्स वाला वेरिएंट होगा वो काफ़ी ज़्यादा बिकेगा, मैं अभी बता दे रहा हूँ गाइज, क्योंकि हमारे इंडिया में ज़्यादातर लोग जो है बड़े फ़ोन को प्रीफर करते हैं, ज़्यादा बैटरी उनको अच्छी चाहिए होती है और बड़ी डिस्प्ले चाहिए होती है। तो iPhone 14 जो मैक्स होगा उस पर बहुत ज़्यादा, बहुत ही तगड़ी वाली सेल आएगी, मुझे ऐसा लगता है, मेरा एक्सपीरियंस ऐसा है।
तो आप लोगों के लिए मैं बता देता हूँ कि जो iPhone 13 होगी उसकी प्राइस जो है पचास हज़ार रुपये के आसपास आ जाएगी। अब अगर आपको ख़रीदना है तो ख़रीद सकते हो, अदरवाइज़ वेट करना चाहो तो आपके 20 से पच्चीस हज़ार रुपये आपके जो है बच जाएंगे। लेकिन Big billion days अभी बहुत दूर है, लेकिन अभी सितंबर तक आपको जो है आइडिया लग ही जाएगा, जैसे 80 से पचहत्तर हज़ार रुपये की प्राइस पे आ गया है iPhone 13, और जब iPhone 14 लॉन्च होगा तो उसमें इसकी जो प्राइस है वो सत्तर हज़ार रुपये से नीचे आ जाएगी, साठ हज़ार रुपये के आसपास इसकी जो प्राइस है वो रहेगी। जैसे कि iPhone 12 के साथ हुआ था, iPhone 12 की जो प्राइस थी पैंसठ हज़ार रुपये, साठ पैंसठ साठ पैंसठ घूमती रही थी, और अभी जो है पचास हज़ार रुपये के आसपास जो है प्राइस आ गई थी। अभी एक फिर डिस्काउंट आया था फ्लिपकार्ट की तरफ से, तब भी जो है आपको जो है इसके डिस्काउंट iPhone 12 पे भी मिल रहा था। तो आपको iPhone 12 तो अब स्किप कर देना चाहिए, क्योंकि उसका जो बेस वेरिएंट है सिक्सटी फोर जी बी वाला है और उसी पे ज़्यादा डिस्काउंट मिलता है। तो सिक्सटी फोर जी बी वाला आपको ख़रीदना नहीं चाहिए, आपको कम से कम एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला ख़रीदना चाहिए। और iPhone 13 मिनी की जो प्राइस अगर मैं बात करूँ Big billion days में, तो उसकी प्राइस भी पचास हज़ार रुपये के आसपास ही रहेगी, चालीस हज़ार रुपये तक आ सकती है, क्योंकि जो iPhone 14 सीरीज़ लॉन्च होगी उसमें 14 और 14 मैक्स सबसे ज़्यादा बिकने वाले दो मॉडल हो जाएंगे, क्योंकि उनकी जो डिज़ाइन वगैरह है वो काफ़ी अच्छा रह रहा है, काफ़ी थोड़ा अपग्रेड हो जाएगा इस बार। तो काफ़ी सारे फीचर जो है आपको अच्छे मिल जाएंगे iPhone 14 में, तो लोग जो है उसको ज़्यादा प्रीफर करेंगे। लेकिन अगर आपको iPhone 13 भी अच्छा लगता है तो वो भी आपको जो है काफ़ी अच्छा डिस्काउंट जो है Big billion days में मिल जाएगा। अभी के पास अगर अभी इस समय अगर बात करूँ आपके पास बजट कम है तो आपके पास समय है, बजट को आप थोड़ा बढ़ा सकते हो और iPhone जो है 13 जो है उसकी जो प्राइस है काफ़ी कम हो जाएगी। कॉमन सी बात है कि पचास हज़ार रुपये के आसपास आएगी और तब जो है ख़रीदने के लायक होगा, आपका पैसा वेस्ट भी नहीं होगा और सही तरीके से सही जगह यूज़ हो जाएगा, क्योंकि iPhone 13 जो है बहुत ही अच्छा iPhone है एप्पल की तरफ से, सारे फीचर्स उसके अच्छे हैं। iPhone 12 का डिज़ाइन थोड़ा 11 की तरह है, लेकिन 13 का थोड़ा अलग लगता है, सिनेमेटिक मोड कैमरा वगैरह में भी थोड़ा अपग्रेड है, तो वो फ़ो-, वो फ़ोन आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा और वो डील भी अच्छी रहेगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि आगे भी आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। सो गाइस मिलते हैं फिर किसी नई और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।